हेलो एंड नमस्ते, मेरा नाम बलवंत भंडारी है और अब हम स्टार्ट करेंगे अपना next topic, yogic practice of Patanjali yoga, bahiranga and antaranga yoga. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि कई सारे क्वेश्चंस इसी में से ही बन के आते हैं। The entire range of yoga is divided into two parts, ashtanga yoga, bahiranga yoga, antaranga yoga. तो ये जो डायग्राम आपके सामने है इसको अभी हम समझेंगे, इसको मैं आपको और अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करूंगा। तो बहिरंग और अंतरंग योगा जो है ये क्या है, ये कौन सी टेक्स्ट में है, ठीक है। तो आपको मैं स्टार्टिंग से बुनियाद से समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो महर्षि पतंजलि की टेक्स्ट पातंजलि योग सूत्र, जो योग के ऊपर सबसे एक्यूरेट टेक्स्ट के तौर पर हम इसको मानते हैं, तो जिसे योग दर्शन या अष्टांग योग के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस टेक्स्ट में टोटल चार चैप्टर है, समाधि, साधना, विभूति और केवल्य, और टोटल 195 सूत्रास हैं, ठीक है। तो ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि टोटल, अ, 4 चैप्टर्स हैं और 195 सूत्रास हैं। तो जो सेकंड चैप्टर है साधना, उसमें 29 सूत्र से स्टार्ट होते हुए थर्ड चैप्टर विभूति के थर्ड सूत्र तक अष्टांग योग की बात की गई है, eight limbs की बात की गई है, जो है यम, नियम, आसन, pranayama, pratyahara, dharana, ध्यान और समाधि। अब इन eight limbs को भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, बहिरंग और अंतरंग योग। तो स्टार्टिंग के जो 5 लिम्स हैं, योग के जो 5 अंग हैं, यम, नियम, आसन, pranayama, pratyahara, ये पांचों bahiranga yoga के अंदर आते हैं। और लास्ट के जो 3 लिम्स बचे, धारणा, ध्यान, समाधि, ये तीनों के तीनों ये हमारे अंतरंग योग के अंदर आते हैं, ठीक है। तो जिस तरह से आउटर वर्ल्ड है जिससे हम कनेक्टेड हैं, उसी तरह से हमारे शरीर के भीतर भी एक इनर वर्ल्ड होता है जिससे हमें कनेक्ट होने की अत्यंत आवश्यकता है, ताकि जितने भी हमारे मानसिक और शारीरिक जो व्याधियां हैं हम उनसे इससे बचाव कर सकते हैं। तो इसमें होता क्या है, हम अपने शरीर को समझते हैं, हम अपने आत्म तत्व को समझते हैं, हम शरीर और आत्म तत्व को एक दूसरे से अलग मानते हैं, हमारी जो कंसंट्रेशन है वो इम्प्रूव होती है, हमारी बुद्धि का विकास होता है, ठीक है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो डेवलप होती है, हमारी जो इंद्रियां हैं हमारा उन पे कंट्रोल होने लगता है, हमारे जो सप्त चक्र हैं वो जागृत होने लगते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि हमारा फिजिकली और मेंटली डेवलपमेंट होने लगता है। ये एक, एक तरह से स्पेशल डेवलपमेंट है। तो जिस तरह से कुछ एग्जाम्पल्स हैं, अ, स्वामी विवेकानंद, महात्मा बुद्ध, तो आप देख सकते हैं कि इनकी बुद्धि और एक सामान्य इंसान की जो बुद्धि है उसमें कितना फ़र्क है, ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। तो यही बोला गया है कि आउटर वर्ल्ड से इनर वर्ल्ड की तरफ स्पिरिचुअली आगे बढ़ना ही योग है। तो इसकी प्रैक्टिस के लिए जो eight limbs है ना, यम, नियम, आसन, pranayama, pratyahara, धारणा, ध्यान, समाधि, ये कुछ इस तरह से, ये कुछ इस तरह से सीक्वेंस है। इसका जो सीक्वेंस है वो आगे पीछे नहीं हो सकता, ये एक सीक्वेंस में रहेगा, ये एक स्टेयर्स है, ये एक सीढ़ियाँ है। तो अगर हमें सेकंड चैप्टर को समझना है तो उससे पहले हमें फर्स्ट चैप्टर को समझना भी अत्यंत आवश्यक है, ठीक है। तो सीक्वेंस जो है वो आगे पीछे नहीं हो सकता, वो हमें सीक्वेंस में ही हमें प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है, तभी जाके हमें इसके बेनिफिट्स मिलते हैं। तो कुछ चीज़ें मैं आपको यहाँ पर डायग्राम में भी बता देता हूँ कि जो अष्टांग yoga है, अष्ट मीन्स होता है एट, ठीक है, तो एट लिम्स की यहाँ पर बात की गई है, अष्ट योग की बात की गई है। तो ये जो अष्टांग योग है इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, बहिरंग और अंतरंग, ठीक है। तो जो बहिरंग योग है इसे क्रिया योग भी कहा जाता है और जो अंतरंग योग है उसे अक्रिय योग भी कहा जाता है, ठीक है। तो बहिरंग योग में यम और नियम, यम और नियम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने जैसे आपको बताया कि हमें अगर सेकंड चैप्टर को समझना है, अगर हमें थर्ड चैप्टर को समझना है तो हमें पहले सेकंड चैप्टर को समझने की ज़रूरत है, अगर हमें सेकंड चैप्टर को समझना है तो हमें फर्स्ट चैप्टर को समझने की ज़रूरत है, ठीक है। तो इसी तरह से अगर हमें आसनास की प्रैक्टिस करनी है, अगर हमें pranayama की प्रैक्टिस करनी है तो हमें यम और नियम को समझना भी अत्यंत आवश्यक है। ये कुछ इस तरह से है। अगर हम किसी घर को देखते हैं, ठीक है, हम सपोज हमने किसी घर को देखा जो काफ़ी अच्छा है, तो हम ये बोलते हैं वाह कितना अच्छा घर है, बट हम कभी ये नहीं बोलते कि उसकी बुनियाद कितनी अच्छी है, उसकी बुनियाद कितनी अच्छी होगी, कैसी होगी, हम इस पर ध्यान नहीं देते हैं। तो अगर हमें आसनास की प्रैक्टिस करनी है, अगर हमें pranayama की प्रैक्टिस करनी है, अगर हमें योग की प्रैक्टिस करनी है, तो हमें यम और नियम की प्रैक्टिस करनी अत्यंत आवश्यक है, ठीक है। तो यम और नियम एक तरह से हम बोल सकते हैं कि योग का यही बुनियाद भी है। तो जैसे कि इन पांचों योग के अंगों को सेज पतंजलि ने क्रिया योग बोला है, तो उसी तरह से इसमें जो नियम है, नियम में शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, जिसमें तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान को मुख्य क्रिया योग के तौर पर सेज पतंजलि ने जो सेकंड चैप्टर है, जो साधना, उसका जो फर्स्ट सूत्र है उसमें बताया है कि जो तप, स्वाध्याय और जो ईश्वर प्रणिधान है ये क्रिया योग है। तो हम बोल सकते हैं कि यम, नियम, आसन, pranayama, pratyahara ये क्रिया योग है, जिसमें से तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान को पतंजलि जी ने मुख्य क्रिया योग के तौर पर बोला है। और इनकी प्रैक्टिस करने के बाद जो साधक है वो उसका जो क्रिया योग है वो समाप्त हो जाता है, वो कंप्लीट हो जाता है और फिर वो अक्रिय योग के मार्ग में बढ़ता है, जिसमें उसे किसी तरह की क्रिया को करने की आवश्यकता नहीं होती है। अब वो मेडिटेशन के स्टेट में आगे बढ़ता है, ठीक है। इसके बाद धारणा, ध्यान, समाधि की जब वो स्टेट में पहुंचता है, अवस्था में जब वो पहुंचता है, तो उसे अब किसी तरह की क्रिया करने की आवश्यकता नहीं होती है। अब वो एक तरह से मेडिटेशन के लिए ही आगे बढ़ता है। तो इसको एक तरह से क्रिया योग के तौर पे बोला गया है, धारणा, ध्यान, समाधि को। तो अब हम थोड़ा इसको समझने की कोशिश करते हैं। Bahiranga yoga, bahiranga is a Sanskrit term meaning external, outer और outside.
Bahiranga yoga therefore refers to external yoga और the outer path of yoga. The first fifth limbs of eight limbs of yoga are yama, niyama, asana, pranayama and pratyahara constitute bahiranga yoga. ठीक है, तो बहिरंग एक संस्कृत टर्म है जिसका मतलब होता है बाहरी, एक्सटर्नल, outer. तो हम बोल सकते हैं कि जो bahiranga yoga है वो हमारे एक्सटर्नल एस्पेक्ट्स पर वो वर्क करता है, like our body, our behaviour, our behaviour toward the society किस तरह का होना चाहिए। ठीक है, so we can say अष्टांग योग के स्टार्टिंग के जो फाइव लिम्स हैं, पांच अंग हैं, यम, नियम, आसन, pranayama, pratyahara, ये पांचों के पांचों bahiranga yoga के अंदर आते हैं। इनकी जो प्रैक्टिस है वो bahiranga yoga के अंदर ही की जाती है। Yamas improves external behavior which reflects towards the society. The yamas are guidelines for how to interact with the outside world at a social level. Yamas simply improves a person's external behavior. तो यमास हमारे बाहरी आचरण संबंधी सुधार करता है, यानी हमारा पॉजिटिव outer बिहेवियर को ये डेवलप करता है। हमारे इससे अच्छे संस्कार बनते हैं। ठीक है, हम अपनी मर्यादा में रहते हैं, हम शांत रहेंगे, हमारा एक पॉजिटिव बिहेवियर डेवलप होगा। हमारा अगर बिहेवियर पॉजिटिव होगा समाज में तो हमारी समाज में एक अच्छी छवि बनती है। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि यम जो है वो हमारे बिहेवियर को इम्प्रूव करता है। हमारा बिहेवियर इम्प्रूव होगा तो वो रिफ्लेक्ट करेगा टूवर्ड द सोसाइटी. ठीक है, तो हम किस तरह से समाज में अपने आप को प्रेजेंट करें, हम किस तरह से हमारा बिहेवियर समाज के लिए किस तरह का होना चाहिए, वो हम यम के जो पांच अंग हैं उससे हम डेवलप कर सकते हैं। तो हमारा जो बिहेवियर है वो टूवर्ड्स द सोसाइटी किस तरह का होना चाहिए, उसके लिए यम जो है हमें गाइड करते हैं, हमें दिशा निर्देश करते हैं। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि यम के पांच मेन अंग होते हैं, जैसे अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। तो यम का जो सबसे पहला अंग है अहिंसा, उसको हम समझेंगे। अहिंसा का मतलब होता है नॉन वायलेंस, किसी की हिंसा न करना। एक वर्ड है हिंसा जिसका मतलब होता है वायलेंस। तो यहाँ पर हम सीख रहे हैं अहिंसा, यानी कि किसी की हिंसा ना करना। ठीक है, तो किसी की हिंसा ना करना सिर्फ शरीर से ही नहीं, मन से भी, वाणी से भी किसी की हिंसा ना करना अहिंसा होता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि आपके मन में अगर किसी के लिए गलत ख्याल है, किसी के लिए आप नेगेटिव सोचते हैं, आप किसी को मनी मन से अगर किसी को गाली करते हैं, अब्यूज़ करते हैं या बोल कर अब्यूज़ करते हैं, तो वो भी एक तरह से हिंसा ही हुई। तो ये बोला जाता है कि आप ना सिर्फ शरीर से, अपने मन से, अपनी वाणी से भी किसी की हिंसा ना करें।
तो दूसरा अंग है सत्य यानी कि ट्रुथफुलनेस, सच बोलना, झूठ ना बोलना, और ऐसा सच बोलना जो प्रिय सच हो, अप्रिय सच ना हो, ठीक है, यानी कि ऐसा सच जिससे किसी की हानि ना हो, किसी का नुकसान ना हो। तो इसको हम एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। सपोज आप किसी एक चौराहे पे खड़े हैं और आपके सामने से कोई मुर्गी या कोई बकरी या कोई जानवर आपके सामने से भागा और वो गया राइट साइड, और उसके पीछे, ठीक उसी के पीछे कोई, अ, कसाई जो हाथ में तलवार लेके या चाकू लेके आपके सामने आपसे पूछता कि वो राइट साइड गया कि लेफ्ट साइड। तो वहाँ अगर आप ये सोचेंगे कि मुझे तो सच बोलना है, ठीक है, मु-, मुझे तो ये रूल्स है, मुझे बताए गए हैं योग में कि मुझे तो हमेशा हमेशा सच बोलना चाहिए, तो अगर आपने बताया राइट साइड, ठीक है, तो यहाँ पर सत्य असत्य का सवाल नहीं उठता, यहाँ हिंसा और अहिंसा का सवाल उठता है। अगर आपने राइट साइड बता दिया तो इसका मतलब ये है कि अब वो जाएगा, उसको पकड़ेगा, उसको मारेगा, एक तरह से हिंसा करेगा, तो उसकी हिंसा में भागीदारी आपने, आपने भी कर ली, ठीक है। तो हमें सच, ऐसा सच बोलना है जो प्रिय सच हो, जिससे किसी का नुकसान ना हो, जिससे किसी की जान ना जाए, ठीक है। तो ऐसा सच जो प्रिय सच हो और जिससे किसी का फायदा भी ना हो और किसी का नुकसान भी ना हो, यानी कि सच सच हो, ठीक है। और ऐसा सच जिससे आपका फायदा ना हो, क्योंकि सच तो हमें ऐसा बोलना है जिससे ना किसी का फायदा हो ना किसी का नुकसान हो। सही और गलत में हमें फैसला करना आना चाहिए, ठीक है। हमें पता होना चाहिए हिंसा क्या है, अहिंसा क्या है, सत्य क्या है और असत्य क्या है। तो जो आपको मैंने अभी एग्जाम्पल दिया, इस केस में सत्य असत्य का सवाल नहीं उठता, इसमें हिंसा अहिंसा का सवाल उठता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम, अ, समझेंगे अस्तेय यानी कि नॉन स्टीलिंग। एक वर्ड है स्तेय, जिसका मतलब होता है चोरी करना। तो योग हमें सिखाता है अस्तेय यानी कि चोरी ना करना। अब चोरी ना करने का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि हम किसी चीज़ को उठा लेते हैं वही चोरी है। चोरी ना करने का मतलब ये भी है कि आप किसी की चीज़ों को मन से भी चोरी का ख्याल ना रखें, ठीक है। कि अगर सपोज अगर उसका वो चीज़ अगर गिर जाएगा तो मैं उसको उठा लूँगा, अगर उसके पास वो चीज़ नहीं होती तो मैं उसको ले लेता, ठीक है। तो चोरी का ख्याल मन में रखना भी एक तरह से चोरी है। जो, अ, बैंक रॉबर्स होते हैं ना, जो प्लानिंग करते हैं उसके बाद चोरी को अंजाम देते हैं, तो जब वो प्लानिंग करते हैं ना, एक तरह से वो उनकी चोरी है, ठीक है। तो ये बताया गया है। तो चोरी का जो ख्याल है वो भी मन में रखना एक तरह से चोरी है। ओके, फोर्थ, ब्रह्मचर्य, एब्स्टिनेंस यानी कि परहेज। तो ब्रह्मचर्य का कई सारे मतलब हम यहाँ पर बोल सकते हैं। एज अ स्टूडेंट के तौर पर मैं आपको पहले ये बताऊंगा कि सपोज आपका कोई एम है जिसको आपको अचीव करना है, उस एम को अचीव करने के लिए वो सारी चीज़ें जो आपके एम को अचीव करने में बाधक है, आपको डिस्टर्ब कर रही हैं, उनसे परहेज करना।
ठीक है, सपोज आपके ऐसे फ्रेंड्स जो ना खुद पढ़ते हैं ना आपको पढ़ने देते हैं, ऐसे लोगों से मित्रता नहीं करनी है। अगर आप ऐसे लोगों से मित्रता करेंगे ना, ऐसे लोगों से फ्रेंडशिप करेंगे, ना आप आगे बढ़ेंगे और ना वो कभी आगे बढ़ेगा। वो तो बढ़े या ना बढ़े, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, आप अपने एम को अचीव नहीं कर पाएंगे। तो आपका जो एम है उसको अचीव करने के लिए वो सारी चीज़ें को त्याग करना ही एक तरह से ब्रह्मचर्य आप मान सकते हैं। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप फिटनेस फ्रीक हैं, अगर आप फिजिकली एंड मेंटली हेल्दी रहना चाहते हैं, तो आपको उन सभी बुरी आदतों को छोड़ना या कम करने की आवश्यकता है जो आपकी हेल्थ को एक तरह से वो ख़राब करेंगी। जैसे जो लोग फिजिकली स्ट्रांग रहना चाहते हैं, जैसे पहलवान होते हैं, जो रेसलर्स होते हैं, वो एक तरह से ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं और करना भी पड़ता है उनको। अगर वो नहीं करेंगे तो उनके अंदर जो पावर है ना वो कम होगी। तो मैं बात कर रहा हूँ मैस्टरबेशन की। तो जो लोग मैस्टरबेशन ज़्यादा करते हैं ना, उन वो एक तरह से फिजिकली वीक होते हैं। अगर वो फिजिकली वीक होंगे तो वो मेंटली वीक भी होंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा मैस्टरबेशन फिजिकली वीक तो करती ही करती है, इसका सीधा असर हमारी मेंटल हेल्थ पर भी पड़ता है। हमारी जो मेंटल हेल्थ है ना वो वीक होने लगती है। तो मैं धीरे धीरे ब्रह्मचर्य पे ही आ रहा हूँ। तो ब्रह्मचर्य का मेन मतलब यही है, अपनी वीर्य की रक्षा करना, अपने स्पर्म का मिसयूज़ ना करना। ठीक है, क्योंकि वो एक तरह से सोर्स है हमारी बॉडी में एनर्जी का। तो यही बोला गया है कि अपने ब्रह्मचर्य का पालन हमें करना चाहिए। तो एग्जाम्पल के तौर पर हम हनुमान जी को ले सकते हैं, क्योंकि वो बहुत बड़े ब्रह्मचारी थे। नेक्स्ट फिफ्थ है हमारा अपरिग्रह, यानी कि नॉन होर्डिंग, जमाखोरी ना करना। तो योग में नियम में पांचवा जो अंग है वो यही है कि हमें जमाखोरी नहीं करनी चाहिए किसी भी चीज़ की। अगर हम ज़्यादा कलेक्शन करते हैं तो हमारा मन जो है उन चीज़ों में उलझा रहेगा। अगर हम हमारा मन कलेक्शंस में ज़्यादा उलझा रहेगा तो हमारे जो एम्स है ना उनमें हम फोकस नहीं कर पाएंगे। तो बोला गया है कि जो एस्पिरेंट है, जो साधक है, उसे सात्विक जीवन जीना चाहिए। तो यही बोला गया है कि जो एस्पिरेंट है, जो साधक है, वो ज़्यादा जमाखोरी ना करे। अगर वो ज़्यादा कलेक्शन रखेंगे तो उनका जो मन है वो उलझा रहेगा उन चीज़ों में। अगर उसका मन उन चीज़ों में ही उलझा रहेगा तो फिर वो अपनी साधना कैसे करेगा। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल आप अपनी लाइफ में भी ले सकते हैं कि अगर आप जब चीज़ों का ज़्यादा कलेक्शन करते हैं तो आपका मन जो है उन्हीं चीज़ों में उलझा रहता है। ठीक है, आप भटके रहते हैं उन चीज़ों में। आप कभी एक चीज़ को पकड़ते हैं, फिर आपकी आपको दूसरी चीज़ भी पकड़नी है, आपको फिर तीसरी चीज़ भी पकड़नी है। तो ये बोला गया है कि अपने आप को जितना लाइट रखोगे, अपने जीवन को जितना लाइट जियोगे, जितना सिंपल जियोगे, उतना आप फिजिकली और मेंटली भी आप रिलैक्स रहोगे, आप काम रहोगे। तो यही बोला गया है कि हमें जमाखोरी ज़्यादा नहीं करनी चाहिए।
This practicing in yama will help in developing peace and harmony in the society. तो इस तरह की अगर हम प्रैक्टिस करते हैं ना, तो हमारा जो बिहेवियर है, एक तरह से बिहेवियर हमारा है, तो ये एक तरह से रिफ्लेक्ट होता है सोसाइटी में, ठीक है। तो बोला गया है कि हम जब इन रूल्स को फॉलो करते हैं तो हमारा बिहेवियर, हमारी जो छवि है जो समाज में, वो एक अच्छे, एक आदर्श व्यक्ति के तौर पर उभरती है। यम के जो ये फाइव अंग है ना, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, परिग्रह, इनको महाव्रत भी कहा गया है, ठीक है, महाव्रत भी कहा गया है। ये कुछ इस तरह से है जैसे हम फास्ट करते हैं ना, जैसे हम व्रत करते हैं, हम एक दिन के लिए करते हैं, ठीक है। तो जिस दिन हम व्रत करते हैं ना, जिस दिन के लिए हम व्रत करते हैं, उस दिन हम बुरी आदतों को नहीं करते अपनी, हम फ्लेश फूड नहीं लेते हैं, यानी कि हम मीट, अंडा आदि नहीं खाते हैं, ठीक है। अपनी जो बुरी आदतें हैं ना, हम उस दिन नहीं करते हैं, खास तौर पर हम उस दिन तो नहीं करते हैं, लेकिन जिस दिन हमारा व्रत टूट गया, खत्म हो गया, अगले दिन से हम दोबारा करते हैं। क्या होगा अगर हम ये व्रत हम पूरी लाइफ करें, आजीवन करें, तो एक तरह से वो महाव्रत होगा। सेम उसी तरह से ये जो पांचों रूल्स है ना, इन रूल्स को आजीवन फॉलो करने की बात की गई है। जब हम इन रूल्स को आजीवन फॉलो करते हैं तब ये कहलाते हैं महाव्रत, ठीक है। तो ये बोला गया है कि इन रूल्स को सिर्फ कभी-कभी ही नहीं फॉलो करना है। ऐसा नहीं कि हम, आ, हम धार्मिक स्थल में हैं या हम कुछ ऐसे देश काल परिस्थिति में हैं जहाँ पर हम इन रूल्स को फॉलो करेंगे सिर्फ, या हम कभी-कभी करेंगे जैसे हम व्रत करते हैं, ठीक है। तो ये बोला गया है कि जब हम इनको आजीवन फॉलो करते हैं तब ये महाव्रत कहलाते हैं। ओके, योग का सेकंड अंग niyamas, improves internal behaviour with improves self discipline और self behaviour. The niyamas represent guidelines for self discipline. तो नियमास हमारे आंतरिक आचरण की शुद्धि करते हैं, यानी कि हमारा सेल्फ डिसिप्लिन किस तरह का होना चाहिए, हमारे रूल्स खुद के लिए किस तरह के होने चाहिए, ठीक है। अब देखिए जो यम और नियम है ना, वो एक तरह से ऑलमोस्ट सेम है, क्योंकि दोनों के दोनों बिहेवियर तो हमारे इंप्रूव होते हैं ना इसमें, बट जो यम है उसमें जो हमारा बिहेवियर इंप्रूव होता है वो हमारा बिहेवियर सोसाइटी के लिए किस तरह का होना चाहिए, और जो नियम है, जो नियमास है, इसमें जो फाइव लिम्स हैं, जो फाइव एक्स्ट्रा पार्ट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, वो हमारे रूल्स, हमारे, हमारे एक तरह से जो सेल्फ डिसिप्लिन है उसको क्रिएट करते हैं, ठीक है। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट शौच, यानी कि क्लीनलीनेस। तो शौच का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि अपने आप को शुद्ध करना, अपने आप को साफ करना। शौच का यहाँ पर मतलब है अपने शरीर को तो शुद्ध करना ही है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छे मकान में रहना। अच्छे मकान का मतलब ये नहीं कि बड़े मकान में रहना, हाई फाई मकान में रहना। अच्छे मकान का मतलब है कि साफ सुथरी जगह में रहना। जिस भी जगह, जिस भी चीज़ को हम इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो जो चीज़ें हमसे जुड़ी हुई है, उन सभी चीज़ को साफ रखना, सुथरा रखना, अपने मन को भी, क्योंकि मन भी हमसे जुड़ा हुआ है, अपने मन को, अपने आचरण को अपने के लिए और दूसरों के लिए शुद्ध रखना, अच्छा बोलना, अच्छी सोच रखना, अच्छी समझ रखना, ये एक तरह से हमारा शौच है, ठीक है।
ओके, सेकंड संतोष यानी कि सेटिस्फैक्शन। तो जो भी चीज़ आपके पास है, जो भी चीज़ आपने अपने कर्तव्य कर्मों से प्राप्त की है, अचीव की है, जो भी चीज़ आपने अपनी मेहनत से प्राप्त की है, जो भी आपको मिला है, जो भी जितना भी आपके पास है, उसमें संतोष रखना, उसको उसमें सेटिस्फाई रहना, ये एक तरह से संतोष है। ठीक है, तो इस तरह की हमारी मेंटालिटी होनी चाहिए कि हमारे पास जो कुछ भी है वो हमारे कर्तव्य कर्मों से, हमारे पास जो कुछ भी है वो हमारी मेहनत से हमें मिला है, उसमें हमें खुश रहना चाहिए। ठीक है, हम अगर अच्छे काम करेंगे, हम जितनी मेहनत करेंगे उस हिसाब से हमें फल मिलता है। एक ह्यूमन मेंटालिटी होती है ना कि देखो मेरा घर तो बड़ा छोटा है, बगल वाले का तो बहुत बड़ा घर है, उसके पास तो बड़ी कार है, हमारे पास तो छोटी कार है। तो इस तरह की भावना ना रखना। ठीक है, तो ये बोला गया है कि आपको अपने कर्तव्य कर्मों से जो भी चीज़ मिली है उसमें संतुष्ट रहना। तो जब हम हर चीज़ में संतोष हो जाते हैं, हर चीज़ में हम सेटिस्फाई हो जाते हैं, तो हमारा जो मन है वो काफ़ी हल्का हो जाता है, हम बहुत ही शांत प्रवृत्ति के हो जाते हैं। ठीक है, तो इसमें यही चीज़ बोली गई है कि आप हर चीज़ में जो भी आपको मिला है आप उसमें ही संतोष रखो। ओके, थर्ड तपस यानी कि तप, पेनेंस, हार्ड वर्क करना, मोर एंड मोर प्रैक्टिस, अपनी प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखना। ठीक है, तो ये चीज़ बोली गई है कि योग साधना में साधक को अपने आप को तपाना चाहिए। ठीक है, तपाने का मतलब यहाँ पर यही है कि प्रैक्टिस को निरंतर रखना, बीच में ना छोड़ना। ठीक है, अब जो प्रैक्टिस है वो इस तरह की होनी चाहिए कि हमारे शरीर को कष्ट ना हो। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हम बहुत बड़े योगी बन गए हैं, हम ठंड है बाहर, हम बाहर बैठकर हम योग कर सकते हैं, हमें कुछ नहीं हो सकता। या बहुत गर्मी है, हम बाहर धूप में बैठ के हम योग कर रहे हैं, हमें कुछ नहीं हो सकता। एक तरह से अपने शरीर को कष्ट देना ये हिंसा ही हुई। ठीक है, तो ये बोला गया है कि आपका जो भी एम है, जिसको आपको अचीव करना है, उनको अचीव करने के लिए बीच में जितनी भी बाधाएं आती हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स आती है, उनको सह लेना ही तप है। उन बाधाओं को सह लेना तप है, ना कि शरीर को कष्ट दे के आगे बढ़ना। जैसे भूखे रह के योग साधना कर रहे हैं, ठंड है फिर भी बाहर बैठ के Yoga कर रहे हैं, अंदर बैठ के भी तो कर सकते हैं। बाहर बहुत धूप है फिर भी अपने शरीर को कष्ट देकर आप धूप में Yoga कर रहे हैं, आप अंदर बैठ के भी तो कर सकते हैं। तो शरीर को कष्ट नहीं देना है। अगर हम शरीर को कष्ट दे देकर हम कार्य करते हैं, चाहे योग है चाहे कोई भी काम है। सपोज आपका कोई प्रोजेक्ट है जिसमें आप बहुत टाइम से आप काम कर रहे हैं, उसमें आप कंटिन्यू काम कर रहे हैं और आप उसमें भूखे भी रहते हो, प्यासे भी रहते हो, ठीक है, आप नींद भी पूरी नहीं करते हो, तो इसका मतलब ये है कि आप तप तो कर रहे हो लेकिन आप अपने शरीर को कष्ट भी दे रहे हो। आपने जो पहले के जो नियम है, पहले के जो रूल्स है, आपने उनको नहीं समझे, जिसको, जिसमें बताया गया था ना अहिंसा, हिंसा नहीं करना, तो अपने शरीर के साथ भी हमें हिंसा नहीं करनी चाहिए। फिर तो अपने एम को अचीव करने के लिए, अपनी साधना में सिद्धि करने के लिए जो भी बाधाएं आती हैं उनको हमें सह लेना चाहिए, लेकिन उनको अचीव करने के लिए अपने शरीर को हम कष्ट दे कर ना सहें, ये बोला गया है। ठीक है, यानी कि हमें अपने शरीर और मन का जो आलस है उसको दूर करना है।
स्वाध्याय, the study of scriptures and self study. स्वाध्याय का मतलब होता है स्वयं का अध्ययन करना, सेल्फ स्टडी ही है स्वाध्याय। अपने आप को जानने के लिए जितने भी योगिक स्क्रिप्चर्स हैं, जितने भी आध्यात्मिक ग्रंथ हैं, उनको रीड करना, जैसे श्रीमद् भगवद गीता, वेद है, उपनिषद है, ठीक है। तो इन और कई सारे जितने भी योगिक या स्पिरिचुअल टेक्स्ट हैं उनको रीड करना, अपने आप को जानना, अपनी नॉलेज को बढ़ाना। जब हम ऑथेंटिक स्पिरिचुअल टेक्स्ट को पढ़ते हैं ना, तो हमारा जो माइंड है वो भी पॉजिटिव हो जाता है, हमारी सोच समझ भी हमारी एक तरह से सात्विक हो जाती है, वो भी पॉजिटिव हो जाती है। तो हम ये चीज़ जान सकते हैं कि अगर हम जब भी श्रीमद् भगवद गीता पढ़ते हैं, ठीक है, तो उसमें हमें काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलती है, जानने को मिलती है। हमारा जो मन है ना वो भी शांत होता है। हमें उसमें कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें अच्छी लगेंगी। क्यों? क्योंकि वो हमारे बिहेवियर के साथ मैच करती हैं। और वहीं आगे हम थोड़ा और बढ़ेंगे जिसमें फिर हमें कुछ चीज़ें हमें पसंद नहीं आएंगी, क्योंकि ये हमारा एक तरह से ह्यूमन नेचर होता है कि इंसान कभी भी अपने आप को गलत नहीं मानता है। तो वही चीज़ मैंने बोली कि कुछ कंटेंट तो हमें बड़ा पसंद आया, बट कुछ कंटेंट हमें पसंद नहीं आया, क्योंकि वो हमें हमारे बिहेवियर के साथ हमें मैच करता हुआ नहीं दिख रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं कि कंटेंट गलत है, इसका मतलब ये है कि हमें अपने बिहेवियर को चेंज करना है। इसी को बोला गया है स्वयं का अध्ययन करना, सेल्फ स्टडी करना, अपने बिहेवियर को इम्प्रूव करना। ईश्वर प्रणिधान, सरेंडर टू गॉड। तो ईश्वर प्रणिधान का मतलब होता है कि अपने आप को पूरी तरह से ईश्वर के प्रति समर्पित कर देना ही ईश्वर प्रणिधान है। ईश्वर प्रणिधान या ईश्वर शरणागति, ठीक है, तो दोनों एक ही चीज़ है। तो इसमें यही बोला जाता है कि जो एस्पिरेंट है, जो साधक है, वो अपने आप को ईश्वर के प्रति इस तरह से समर्पित कर देता है कि वो अपने आप को बांस की खाली बांसुरी समझता है और वो ये समझता है कि उसमें जितने भी सुर हैं वो उसके ईश्वर के होंगे। वो ये मानता है उसके जितने भी कर्म हैं वो ईश्वर के प्रति हैं। वो ये मानता है उस कर्म से जो भी उसको फल मिलेगा वो भी अपने ईश्वर को ही वो समर्पित कर देता है। जिस भी काम को वो करता है उस काम से उसको क्या फल मिलेगा इसकी भी उसको इच्छा नहीं होती है, ठीक है। इस तरह का जो एस्पिरेंट होता है, जो अपने आप को पूरी तरह से ईश्वर को समर्पित कर देता है, वो जिस भी तरह के कर्म करता है वो ईश्वर के लिए ही करता है। उससे जो फल भी मिलता है उन फलों को भी वो ईश्वर को ही समर्पित कर देता है। इसी को बोला गया है ईश्वर प्रणिधान। These five niyamas which provides a sense of discipline in a person life. तो नियमास के थ्रू हम अपनी सेल्फ डिसिप्लिन, सेल्फ बिहेवियर को इम्प्रूव करते हैं। तो यम और नियमास ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हर इंसान को पहले यम और नियम को समझना चाहिए, उसी के बाद उसे योग के जो आगे की जो प्रैक्टिस है उसको कंटिन्यू करनी चाहिए। जैसे आसनास, प्राणायाम, मुद्राबंध, जो षटक्रियास है, उनकी प्रैक्टिस करने से पहले हर इंसान को, हर एस्पिरेंट को यम और नियम को पहले समझना चाहिए, उसका पालन करना चाहिए।
ओके, थर्ड, अ, जो लिम्ब है, जो अंग है योग का, वो है आसन, यम नियम। Third is asana, that is posture. According to Patanjali, asana is a sitting posture which should be sturdy and comfortable, so the yogi can sit and meditate for long periods of time. तो आसनास की जो प्रैक्टिस है ना, वो हमेशा pranayama से पहले होती है, ठीक है। pranayama की प्रैक्टिस आसनास के बाद होती है, हमेशा इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। और आसनास की प्रैक्टिस हम इसीलिए करते हैं ताकि हम pranayama में बहुत देर तक बैठ सके, और बहुत देर तक बैठने के लिए हमें, अ, मेडिटेटिव आसनास को चूज़ करना चाहिए। और मेडिटेटिव आसनास जो, अ, ध्यानात्मक आसनास हैं, उसमें स्टेबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए, उसमें हम बोल सक-, सकते हैं कि स्थिरता को इम्प्रूव करने के लिए हमें, अ, जो आसनास हैं, जो एडवांस, एडवांस आसनास हैं, हम उनकी प्रैक्टिस भी करते हैं। तो जो हम एडवांस आसनास की प्रैक्टिस करते हैं ना, वो हम ध्यानात्मक आसनास में बैठने के लिए ही करते हैं। वो कौन-कौन से होते हैं, जैसे पद्मासन हो गया, सुखासन हो गया, ठीक है। तो ये जो आसनास है, ये, अ, मेडिटेटिव पोजेस है, ये ध्यानात्मक आसनास है जिसमें बैठकर ही हम pranayama आदि करते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए pranayama की अगर हम पहले प्रैक्टिस करेंगे तो अगर हम pranayama के लिए हम बैठे और बॉडी में हमारी स्टेबिलिटी है ही नहीं, ठहराव है ही नहीं, हमारी बॉडी, अ, कांपने लग जाती है, हमारी बॉडी में ट्रेमलिंग होती है, ठीक है, हमारी बैठने की आदत ही नहीं है, तो हम कैसे हम pranayama करेंगे, हम pranayama कैसे करेंगे, हम मेडिटेशन कैसे करेंगे, ठीक है, हम ध्यान आदि कैसे करेंगे। तो बहुत देर तक बैठने के लिए हमें अपनी बॉडी में स्टेबिलिटी को इम्प्रूव करना है, स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करना है। स्टेबिलिटी स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है, हमें आसनास की प्रैक्टिस करनी है। तो जो हम एडवांस आसनास की प्रैक्टिस करते हैं ना, वो हम इसीलिए भी करते हैं ताकि जो हमारे ध्यानात्मक आसनास है ना, उसमें हम बैठ सके काफ़ी देर तक। Okay, fourth limb pranayama, that is breath control. Pranayama, which literally means stretching or expansion of prana, involves breath control and helps train and prepare the mind for dharana. तो pranayama की जो हम प्रैक्टिस करते हैं वो अपनी वाइटल कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए करते हैं, अपनी ब्रीदिंग पर कंट्रोल करने के लिए करते हैं, क्योंकि जब हमारा ब्रीदिंग पर कंट्रोल होता है तो हमारे जो अनवांटेड थॉट्स है ना माइंड पे जो अपीयर होते हैं वो भी कम होने लगते हैं। तो जब थॉट्स कम अपीयर होंगे माइंड पे तो हमारा जो माइंड है उस पर हमारा कंट्रोल होने लगेगा, और जब माइंड पर कंट्रोल होगा तो हमारी जो कंसंट्रेशन है वो भी इंक्रीज होती है, ठीक है। तो कंसंट्रेशन इंक्रीज होने के लिए जो अनवांटेड थॉट्स हैं, जो पैटर्न्स हैं, उसको ब्लॉक करने की आवश्यकता होती है। तो जिसके लिए आसनास के बाद हम pranayama की प्रैक्टिस करते हैं। तो pranayama की प्रैक्टिस हम इसलिए करते हैं ताकि हम अपनी ब्रेथ पर कंट्रोल कर सके, ताकि हम अपने माइंड पर कंट्रोल कर सके, ताकि हम further practices that is dharana, ध्यान, Samadhi के लिए हम तैयार हो सके।
ठीक है, तो नेक्स्ट है हमारा pratyahara, that is sense withdrawal और non attachment. Through pratyahara one gains the ability to withdraw the senses from their objects, thus achieving perfect control over the senses. The pratyahara thus helps in mental and spiritual health of an individual. तो pratyahara का मतलब होता है नॉन अटैचमेंट, लगाव कम करना। ठीक है, लगाव कम करना बोला गया है, ना कि ख़त्म करने की बात की गई है। तो लगाव जो है हमें आगे चलकर बिल्कुल ख़त्म करना ही पड़ता है। आगे चलकर जब जो एस्पिरेंट है वो स्पिरिचुअली आगे बढ़ता है तो उसे संसारिक जो चीज़ें हैं उससे लगाव उसको बिल्कुल ही कंप्लीट ख़त्म एक तरह से करना पड़ता है। तो यहाँ पर हमारे लिए ये है कि हम अपनी लाइफ में जो भी हम काम करते हैं, जो भी हमारा फील्ड है, हम जैसे भी हम जिस भी लाइफ को हम जी रहे हैं, हमें चीज़ों से लगाव फिर भी हमें कम करने की आवश्यकता है। क्योंकि जब हम चीज़ों से लगाव करते हैं ना, तो उनके टूटने के बाद, उनके खोने के बाद हमें बहुत ही ज़्यादा हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, हम मेंटली वीक पड़ जाते हैं। तो यही चीज़ बोली गई है कि हमें चीज़ों से जो लगाव है वो हमें कम करना चाहिए। ठीक है, तो इससे क्या होता है, हमारी जो इंद्रियां हैं, हमारी जो सेंसेस है, उस पर भी हमारा कंट्रोल होने लगता है। और जो एस्पिरेंट है वो स्पिरिचुअली आगे बढ़ सकता है, उसे आगे बढ़ने में किसी तरह की प्रॉब्लम्स नहीं होती है, क्योंकि जब उसका लगाव चीज़ों से ख़त्म हो जाता है, ख़त्म होने लगता है, तो वो स्पिरिचुअली आगे बढ़ने में भी उसे किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होती है। ठीक है, जैसे कि मोक्ष को अचीव करना। ओके, नेक्स्ट antaranga yoga. तो अब तक हमने जितना समझा, यम, नियम, आसन, pranayama एंड pratyahara, ये सारे के सारे bahiranga yoga के अंदर आते हैं। अब हम बात करेंगे antaranga yoga की। ठीक है, तो अभी जितने हमने लिम्स समझे pratyahara तक, यम, नियम, आसन, pranayama, pratyahara, ये हमारे क्रिया योग थे। तो यहाँ इतना प्रैक्टिस करने के बाद जो एस्पिरेंट है, जो साधक है, उसका क्रिया योग समाप्त हो जाता है। अब वो अक्रिय योग के मार्ग में बढ़ता है। ठीक है, तो यहाँ, यहाँ पर उसको किसी तरह की क्रिया नहीं करनी पड़ती है। Antaranga yoga, antaranga is a Sanskrit term meaning internal, inner और outside. Ashtanga yoga therefore refers to inner path of yoga. The last three limbs of eight limbs of yoga are dharana, dhyana and samadhi constitute antaranga yoga. ठीक है, तो यहाँ पर यही चीज बोली गई है कि अंतरंग एक संस्कृत टर्म है जिसका मतलब होता है इंटरनल, आंतरिक, इनसाइड। ठीक है, तो हम एक तरह से बाहरी वर्ल्ड से इनर वर्ल्ड की तरफ बढ़ रहे हैं। तो जो लास्ट के जो थ्री लिम्स हैं, धारणा, ध्यान, समाधि, वही अंतरंग योग के अंदर आते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम समझेंगे sixth limb dharana, that is concentration, focus. Dharana involves focusing the mind on a single object of concentrating for long periods of time.
Thus it is beneficial for psychological and spiritual growth. तो धारणा का मतलब होता है कंसंट्रेशन करना, फोकस करना, उसकी तरफ देखना, ठीक है। तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट की तरफ जब देखते हैं, उसकी तरफ फोकस करते हैं, उसकी तरफ जब कंसंट्रेशन करते हैं, उसी को बोला जाता है धारणा करना, ठीक है। तो ये जो स्टेट है, इस अवस्था में जो फ्लक्चुएशंस है माइंड की, वो हमें डिस्टर्ब करती है। जो बाहर की जो चीज़ें हैं जो हमें डिस्टर्ब कर सकती है, वो हमें डिस्टर्ब कर सकती है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से है जैसे आप स्टडी करने बैठते हैं, जैसे आप बैठते हैं आपके हाथ में जैसे बुक आती है, जैसे आप अपने हाथ में बुक रखते हैं या टेक्स्ट बुक रखते हैं, तब उसकी तरफ देखते हैं, तो वो देखने को ही हम बोल सकते हैं कंसंट्रेशन करना। तो आप कंसंट्रेशन करते हैं तो स्टार्टिंग में आपका कंसंट्रेशन अगर वीक होगा तो आपको बाहर की जो चीज़ें हैं वो आपको डिस्टर्ब करेंगी और आप जल्दी ईजिली डिस्टर्ब हो भी जाओगे। तो वहीं अगर आपका कंसंट्रेशन स्ट्रांग होगा, आपकी प्रैक्टिस है इस तरह की, आपका कंसंट्रेशन बहुत जल्दी टूटता नहीं है, ठीक है, आपका कंसंट्रेशन बहुत अच्छा है, तो आपको बाहर की चीज़ें डिस्टर्ब करेंगे तो सही, लेकिन वो डिपेंड करता है कि वो आपको किस लेवल तक डिस्टर्ब करेंगी, ठीक है। तो कई लोग जल्दी डिस्टर्ब हो जाते हैं और कई लोग नहीं होते हैं जल्दी डिस्टर्ब, तो वो अपने कंसंट्रेशन को बना के रखते हैं। तो यही चीज़ है कि स्टार्टिंग में जो धारणा की जो स्टेट होती है, इसी स्टेट में बाहर की चीज़ें हमें डिस्टर्ब कर सकती है। तो धारणा का मतलब यही होता है कि किसी चीज़ की तरफ बहुत देर तक देखना, उसकी तरफ फोकस करना, उसकी तरफ कंसंट्रेशन करना, ठीक है। या आप अपनी आगे चक्र में कर सकते हैं, ठीक है। आप अपनी आईज़ को क्लोज करने के बाद अपनी मन की आंखों से, ये जो फोरहेड का सेंटर पार्ट होता है ना, ये हमारा आज्ञा चक्र होता है, आप इसकी तरफ धारणा देते हैं, उसकी तरफ देखते हैं, उसकी तरफ फोकस करते हैं, उसको बोलेंगे हम धारणा देना, उसकी तरफ देखना। अभी आप मेडिटेशन में नहीं पहुंचे, अभी आप उसकी तरफ देख रहे हैं, उसको फील कर रहे हैं, ठीक है। या आपके आगे कोई स्टैचू है जो आपको पॉजिटिव फील कराती है, उसकी तरफ आप देख रहे हैं, तो वो है धारणा देना, कंसंट्रेशन करना। बहुत देर तक देखेंगे तो वो एक तरह से कंसंट्रेशन की वो स्टेट है, वो आपकी अवस्था है कंसंट्रेशन की। Okay, seventh, dhyan meditation. When there is an uninterrupted flow of the mind towards the object of focus, the yogi enters the state of meditation. The practice of dhyana promotes towards good health, happiness and harmony in life. तो ध्यान, मेडिटेशन धारणा के बाद की स्टेट है, धारणा के बाद की अवस्था एक तरह से हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम जब हम बहुत देर तक किसी चीज़ की तरफ देखते हैं, उसकी तरफ फोकस करते हैं, कंसंट्रेशन करते हैं, तो उसके बाद एक ऐसी अवस्था आती है कि हम उसकी तरफ मेडिटेशन करने लगते हैं, हम उसकी तरफ ध्यान देने लगते हैं। सेम उसी एग्जाम्पल को हम लेते हैं। आपने जब अपनी बुक पकड़ी अपने हाथ में, तो स्टार्टिंग में आपको बाहर की चीज़ें आपको डिस्टर्ब करती है या आपके मन के जो अनवांटेड थॉट्स हैं वो आपको डिस्टर्ब करते हैं, बट जब आप कॉन्स्टेंटली बने रहते हैं उसके बाद फिर आपका जो ध्यान है वो धीरे धीरे लगने लगता है उसकी तरफ, फिर आपके मन के जो विचार है ना वो भी कम आने लगते हैं, वो भी एक तरह से ख़त्म होने लगते हैं, फिर बाहर की चीज़ें भी आपको कम से कम डिस्टर्ब करती है, ठीक है। तो यही होता है ना, जब हम स्टार्टिंग में पढ़ाई करने बैठते हैं तो हमें फोकस बनाना पड़ता है, ठीक है, ध्यान बनाना पड़ता है। तो ध्यान बनाने के लिए पहले हम उसकी तरफ देखेंगे, उसकी तरफ कंसंट्रेशन करेंगे, जिसको हम बोल सकते हैं धारणा, ठीक है। और उसके बाद जब आपका उसमें ध्यान लग जाता है तो उसके बाद फिर जब आपके पेरेंट्स आपको बुलाते हैं कि भैया खाना खा लो, पानी पी लो, या कुछ ये आया है वो आया है, तो फिर जब आपका एक बार ध्यान लग जाता है तो आप उस काम को करने के बाद ही फिर आप वहाँ से उठते हो, ठीक है। तो धारणा और ध्यान के थ्रू हमारा जो मन है वो रिलैक्स होता है, हम फिजिकल और मेंटली हम काफ़ी ज़्यादा शांत रहते हैं, क्योंकि यहाँ तक पहुँचने से पहले हमें स्टार्टिंग के जो फाइव लिम्स हैं ना, हम उनकी प्रैक्टिस कर चुके होते हैं, हम उनसे गुजर चुके होते हैं, उसके बाद ही हम यहाँ तक पहुँचते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि कोई भी इंसान नया नया योग में आया और पहले ही वो मेडिटेशन कर ले, वो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। वो कितनी भी कोशिश करेगा वो आगे तक नहीं पहुँच पाएगा, वो एक लेवल तक पहुँच भी जाएगा लेकिन जो प्रॉपर जो बेनिफिट्स हैं वो कभी नहीं ले पाएगा जब तक उसके यम और नियम पर उसने सिद्धि हासिल नहीं की हो, जब तक उसने यो asana पर सिद्धि हासिल ना की हो, जब तक उसने pranayama और pratyahara चीज़ों से उस, उसका इतना लगाव रहता है कि वो ध्यान करने बैठता तो है बट उसका ध्यान उसी ओर रहता है, क्योंकि उसका चीज़ों से बहुत ज़्यादा लगाव रहता है, ठीक है। तो यही चीज़ है कि आप जब धारणा ध्यान करते हैं, जब इससे पहले आप जो प्रीवियस जो प्रैक्टिसेस है आप जब उसको उसमें आप सिद्धि हासिल कर लेते हैं, तो जब आप उसके बाद धारणा और ध्यान की तरफ बढ़ते हैं तो आपको कई सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो इससे आप मेंटली काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं, ठीक है। ओके, लास्ट हमारा योग का अंग है that is Samadhi. इसको बोला गया है total absorption. Finally when even the self awareness of mind disappears and only the object of meditation shines through, it is called the state of samadhi. This leads towards enlightened the state of self realization. Okay, तो धारणा और ध्यान करने के बाद एक टाइम के बाद एक कंडीशन ऐसी भी आती है कि जिस भी ऑब्जेक्ट की तरफ हम ध्यान दे रहे थे उस ऑब्जेक्ट का भी हमें जो उस ऑब्जेक्ट के साथ जो हमारी जो अवेयरनेस है ना वो भी हमारी ख़त्म हो जाती है, ठीक है। सपोज़ अगर हम आगे किसी एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट की तरफ हम देख रहे थे, कंसंट्रेशन कर रहे थे, धारणा दे रहे थे, उसके बाद काफ़ी देर तक उसकी तरफ देखने के बाद हम जिस स्टेट में पहुंचते हैं, जिस अवस्था में पहुंचते हैं, उसको हम बोलते हैं मेडिटेशन, that is ध्यान की अवस्था। उसके बाद उसमें भी काफ़ी देर तक बने रहने के बाद उस ऑब्जेक्ट के साथ जो हमारी अवेयरनेस है वो भी हमारी ख़त्म हो जाती है, ठीक है। वो भी एक तरह से हमारी बिल्कुल नील हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है। और उसके बाद भी हमारी एक ऐसी अवस्था आती है कि हमारा हमारी बॉडी के साथ, हमारा हमारे माइंड के साथ भी जो अवेयरनेस है वो भी ख़त्म हो जाती है, जिसको बोलते हैं शून्य अवस्था। तो एक तरह से ये बोला जाता है कि धारणा, ध्यान, समाधि ये एक तरह से हमारा अक्रिय योग है, जिसमें हमारी क्रियाएं जो एक तरह से ऑलमोस्ट हमारी ख़त्म होने को लगती है, ठीक है। तो इसमें जो टोटल एब्जॉर्प्शन यानी कि जो समाधि के स्टेट है, इसमें हमारा ऑब्जेक्ट के साथ जो एक होने का जो अनुभव है वो भी ख़त्म हो जाता है। और उसके बाद फिर एक ऐसी कंडीशन आती है कि हमारा हमारी बॉडी के साथ, हमारा हमारी इंद्रियों के साथ, हमारा हमारी जो माइंड है, जो हमारा मन है, उसके साथ जो हमारी अवेयरनेस है वो भी हमारी ख़त्म होने लगती है, वो भी हमारी धुंधली होने लगती है, ठीक है, जिसको बोला जाता है शून्य अवस्था, ठीक है। तो यही थी हमारी समाधि की अवस्था जिसे महर्षियों ने बताया है, ठीक है। तो इतना ही था हमारे इस पर्टिकुलर लेक्चर में। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, साइनिंग आउट, नमस्ते।